Hello friends, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. सबसे पहले दोस्तों आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हमारा पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस है, ठीक है। तो आप सभी को जो भी हम मेरी वीडियो देखते हैं उन सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी अगर आप BEd कर रहे हैं, BTC कर रहे हैं या फिर कोई भी टीचिंग की कोशिश कर रहे हैं तभी आप लोग मेरी वीडियो देख रहे होंगे, तो आप लोग अपने कैरियर में सक्सेसफुल हों, सफल हों, इसकी मैं आप लोगों से कामना करता हूं आप लोगों के लिए। और आज की वीडियो हमारी है Micro Teaching से रिलेटेड, यानी कि सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना से रिलेटेड। तो सबसे यहाँ पे आप शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले बस इतना रिक्वेस्ट है कि अगर पसंद आती वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा। अगर रेगुलर बेसिस पे अगर आप लोग Micro Teaching से रिलेटेड कोई भी कंटेंट चाहिए, यानी कि सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना से रिलेटेड किसी भी विषय का, किसी भी क्लास का आप लोगों को कंटेंट चाहिए किसी भी कौशल के ऊपर, आप कमेंट कर सकते हैं। या फिर आपको पाठ योजना की ज़रूरत है, लेशन प्लान की ज़रूरत है, किसी भी सब्जेक्ट का, किसी भी क्लास का, तो आप कमेंट कर सकते हैं नीचे। और साथ ही साथ नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन, उसको क्लिक करके सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ Bell icon को दबा के रखिए, जिससे मैं आप लोगों के लिए वीडियो जो अपलोड करता हूँ उसकी notification आप तक सबसे पहले पहुँचे और बिल्कुल फ्री पहुँचे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर लिखना है, यहाँ पे आपको सबसे ऊपर यहाँ पे सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना लिखना है, ठीक है। सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना लिख लीजिएगा यहाँ पे सबसे ऊपर, जहाँ से आप ये सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना स्टार्ट करेंगे बनाना। उसके बाद आप देखिए हमारा जो आज का कौशल है वो है पुनर्बलन कौशल। कक्षा यहाँ पे नहीं लिखी गई क्योंकि यहाँ पे जो क्लास है वो कक्षा छः से लेके, यहाँ पे देखिए क्लास सिक्स से लेके क्लास एट्थ तक के लिए बच्चों के लिए है ये, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। इसके बाद जो हमारा विषय है, विषय देखिएगा, विषय हमारा है हिंदी का, हिंदी लिख लीजिएगा विषय के सामने हिंदी। इसके बाद अगला यहाँ पे है आपका प्रकरण, प्रकरण हमारा है साखी, ठीक है, प्रकरण हमारा है साखी। आप सभी को पता होगा साखी क्या है, कबीरदास जी की रचना है। और उसके बाद आपको लिखना है यहाँ पे दिनांक, दिनांक जो भी होगा वो दिनांक लिख दीजिएगा। आज हमारा पंद्रह अगस्त है तो पंद्रह अगस्त लिख देंगे। जैसे आज के दिन अगर हम पाठ्य योजना ये पढ़ाएंगे सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना क्लास में तो पंद्रह अगस्त लिख देंगे। आप जिस दिन पढ़ाएंगे उस दिन का डेट डाल दीजिएगा। अवधि होती है पाठ्य सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना की मानक अवधि होती है पाँच से दस मिनट के बीच में। काफ़ी लोग इसको सात मिनट कहते हैं, लेकिन आप अगर कंपलसरी सात मिनट ना कहा जाए तो पाँच से लेकर दस मिनट तक के बीच में आप सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना पढ़ा सकते हैं। कालांश जो भी होगा, जिस पीरियड में आप जाएंगे, पहले दूसरे तीसरे पीरियड में, उसका यहाँ पे नंबरिंग कर देंगे। इसके बाद आप देखिए यहाँ पे लिखा गया उद्देश्य। कोई भी कौशल होता है यहाँ पे, जो सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना का जो भी कौशल होता है वो बच्चों को के ऊपर केंद्रित करके नहीं होता, वो छात्राध्यापक यानी कि आप जो ये सूक्ष्म शिक्षण बना रहे हैं आपको केंद्रित करके यहाँ पे ये उद्देश्य बनाया जाता है, ठीक है। पाठ्य योजना जो होती है उसका जो उद्देश्य होता है वो बच्चों के ऊपर केंद्रित होती है, कि बाल केंद्रित होती है कि बच्चे उस चैप्टर को पढ़ने से क्या-क्या सीखेंगे, उनके अंदर क्या व्यवहार परिवर्तन होगा। लेकिन जो सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना होती है ये ट्रेनिंग दी जाती है टीचर्स को, जो यहाँ पे पीपल टीचर होते हैं यानी कि छात्राध्यापक होते हैं, छात्राध्यापिका होती है, उनके लिए होता है।
सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना के जो उद्देश्य होते हैं, तो देख लीजिए यहाँ पे पांच उद्देश्य लिखे गए हैं। मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। पहला उद्देश्य है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया हेतु छात्रों को तैयार करना एवं उन्हें सम्मिलित करना। दूसरा है छात्रों को नवीन प्रत्यय को सीखने हेतु अभिप्रेरित करना, ठीक है। उसके बाद तीसरा है छात्रों के विषय के प्रति झिझक एवं विरोध को दूर करना। चौथा है छात्रों को प्रोत्साहित करना एवं उनमें आत्मविश्वास की वृद्धि करना। छात्रों की गलतियों की सुधार को सुधार सुधार कर अधिगम को प्रभावित बनाना। ये सारी चीज़ें जो है वो आपके ऊपर केंद्रित, टीचर छात्राध्यापक के ऊपर केंद्रित है। आप कहेंगे ये पढ़ने के बाद ये लग रहा है कि ये छात्रों के, बच्चों के लिए बच्चों के लिए है, लेकिन आप यहाँ पे जब पुनर्बलन कौशल का उपयोग करेंगे तब वो प्रभाव जो पड़ेगा वो बच्चों के ऊपर पड़ेगा। यानी कि जैसे आपने प्रश्न पूछा कोई, बच्चे उसका आंसर दे रहे हैं, तो आप वहाँ पे पुनर्बलन देंगे उनको। पुनर्बलन का मतलब होता है अगर आपके प्रश्न का आंसर सही देते हैं तो उनको कोई न कोई ऐसे शब्द बोलिए जिससे वो वहाँ पे मोटिवेट हों, उनके अंदर जो झिझक है वो दूर हो, उनके अंदर जो गलतियाँ हैं वो सुधार कर सकें, प्रोत्साहित हों वो। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें अपने अंदर परिवर्तन लाना है और बच्चे जब आपका आंसर देंगे किसी भी पूछे गए प्रश्न का, तो उसका कैसे आप लोगों को यहाँ पे आंसर देना है उसके बारे में आगे हम देखते हैं, ठीक है। अब देखते हैं इसके आगे क्या है। इसके आगे देखिए यहाँ पे लिखा गया है, अब यहाँ पे है आपका निरीक्षण तालिका। निरीक्षण तालिका का मतलब होता है अगर आपके कॉलेज में फ़ाइल दी जाती है तो वहाँ पे ऑटोमेटिक ये बना रहेगा निरीक्षण तालिका, आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपकी फ़ाइल, आपके कॉलेज में फ़ाइल ये इस तरीके से बनी बनाई नहीं मिलती है तो आपको निरीक्षण तालिका बनाना होगा। निरीक्षण तालिका में देख लीजिए यहाँ पे टोटल, यहाँ पे टोटल आपको छः, यहाँ पे सात कॉलम बनाने क्रम संख्या को लेके। क्रम संख्या में नंबरिंग कर देंगे। अवयव है यानी कि आपको पुनर्बलन कैसा कैसा देना है, इसमें पांच तरीके के पुनर्बलन होते हैं यहाँ पे दिया गया। फिर आपका सर्वोत्तम, उत्तम, अच्छा, संतोषजनक, असंतोषजनक, यानी कि आपका कैसा यहाँ पे व्यवहार रहा है। जैसे यहाँ पे पुनर्बलन है धनात्मक शाब्दिक पुनर्बलन, अगर अच्छा है तो सर्वोत्तम मिलेगा, उत्तम मिल सकता है, खराब रहा तो संतोषजनक या फिर असंतोषजनक भी यहाँ पे जो पर्यवेक्षक है वो दे सकता है। तो ये निरीक्षण तालिका आप देख के बना लीजिएगा। नीचे फिर पर्यवेक्षक टिप्पणी है, उसके बाद यहाँ पे पर्यवेक्षक हस्ताक्षर है। और पुनर्बलन में के अवयव देख लीजिए यहाँ पे कौन कौन से पांचों। धनात्मक शाब्दिक पुनर्बलन है, यानी कि धनात्मक मतलब कि अच्छे तरीके से वहाँ पे शब्द के द्वारा, जैसे कोई आप प्रश्न पूछते हैं बच्चे उसका आंसर देते हैं और उसका आंसर सही देते हैं तो आप उनको अच्छा है, बहुत अच्छा है, इस तरीके से आप जब बोलेंगे तो वो सब शाब्दिक आप उसको पुनर्बलन दे रहे हैं, यानी कि शब्द के द्वारा उसको उसकी उसको अभिप्रेरित कर रहे हैं, ठीक। दूसरा है धनात्मक अशाब्दिक पुनर्बलन। अशाब्दिक का मतलब बिना बोले। कभी-कभी क्या होता है, टीचर आपसे कोई प्रश्न पूछता है, आप उसका आंसर देते हैं तो वो आपके बताए गए आंसर को सही तो कहता है लेकिन बोल के नहीं कहता, अपना सिर हिला के कहता है, अपने हाव भाव से कहता है, तो वो धनात्मक अशाब्दिक पुनर्बलन के अंतर्गत आता है। तीसरा है ऋणात्मक शाब्दिक पुनर्बलन। ऋणात्मक का मतलब आपके दिए गए आंसर को वो गलत कहता है कि नहीं गलत है।
इस तरीके से बोलता है जब सब शाब्दिक पुनर्बलन देता है लेकिन वो निगेटिव देता है, आपको ऋणात्मक देता है, यानी आपके दिए गए आंसर को गलत कहता है, तो वो ऋणात्मक शाब्दिक पुनर्बलन होगा। और चौथा है ऋणात्मक अशाब्दिक पुनर्बलन, यानी कि बिना बोले आपके क्वेश्चन को आंसर को गलत कह देना। और लास्ट में पांचवा है अतिरिक्त पुनर्बलन, ये भी मैं आपको अभी आगे दिखाऊंगा कि अतिरिक्त पुनर्बलन के अंदर आप क्या-क्या कर सकते हैं। अब इसके बाद प्रस्तुतिकरण है। प्रस्तुतिकरण का मतलब है कि प्रस्तुतिकरण यहाँ पे आप डायरेक्ट नहीं कर सकते, ये प्रश्न डायरेक्ट आप पूछ नहीं सकते। आप व्याख्या किए रहेंगे किसी चीज़ की, किसी चीज़ को प्रस्तुत प्रेजेंट किए रहेंगे क्लास में। जैसे यहाँ पे कबीरदास जी के साखी के बारे में बोला गया है, जो साखी यहाँ इनकी रचना है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है कबीरदास जी के बारे में। तो उसके बारे में, उनके बारे में बताएंगे थोड़ा बहुत क्लास में, एक दो मिनट के अंतर्गत थोड़ा सा चार लाइन का आप शॉर्ट नोट बना के ले जाइए। कबीरदास जी का जन्म कब हुआ, उनकी मृत्यु कब हुई, किस ईश्वर की उपासना करते थे, उनकी रचनाएं कौन-कौन सी हैं, ये सारी चीज़ें थोड़ा सा दो लाइन में, तीन लाइन में आप बना के ले जाइए। इसको आप व्याख्या कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे प्रश्न पे आइए। प्रश्न यहाँ पे कम से कम आपको आठ पूछने हैं, आठों प्रश्न यहाँ पे मैंने दिखाया है। टोटल यहाँ पे आपको चार कॉलम बनाना है, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया और पुनर्बलन का घटक। क्रम संख्या में प्रश्नों के नंबर को लिखना है, एक दो तीन चार जो भी है। छात्राध्यापक क्रिया में देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न पूछा गया है, कबीरदास सगुण भक्ति शाखा के कवि हैं। तो बच्चे बता देंगे, आप बच्चों से ये प्रश्न पूछेंगे कि कबीरदास जी सगुण भक्ति शाखा के कवि हैं, तो बच्चे बताएंगे असत्य, ये निर्गुण भक्ति शाखा के थे, तो असत्य होगा, ये आंसर सही है। यानी कि आप उसको अब यहाँ पे देखिए सकारात्मक, बहुत अच्छा आपने पुनर्बलन कहा, बच्चे के आंसर जब उसने दिया कि असत्य है तो आपने कहा बहुत अच्छा, ये क्या हो गया, सकारात्मक हो गया, यानी कि पॉजिटिव हो गया, धनात्मक हो गया। ये हो गया शाब्दिक पुनर्बलन धनात्मक वाला। दूसरा प्रश्न है फिर, कबीर ईश्वर के उपासक नहीं थे, तो यहाँ पे ये सत्य होगा, ये भी है, इसको आप बहुत बढ़िया बोल सकते हैं, ये भी सकारात्मक हो गया। तीसरा है प्रश्न, कबीरदास पत्थर पूजा के विरोधी थे, असत्य है, तो यहाँ पे गलत हो जाएगा, आप बोलेंगे गलत है, नकारात्मक आपने दिया, ये हो गया आपका शाब्दिक नकारात्मक। चौथा क्वेश्चन है, बाह्य आडंबर के कड़े विरोधी थे कबीरदास जी, तो ये भी असत्य आंसर मिला है आपको, इस ये भी गलत है। तो यहाँ पे बच्चों को आप नकारात्मक भाव भंग भंगिमा द्वारा, मतलब कि अपने इशारों द्वारा गलत कहेंगे, यानी कि ये नकारात्मक आपका अशाब्दिक पुनर्बलन के अंतर्गत आता है। फिर आगा, अगले अगला क्वेश्चन है, पत्थर से ज़्यादा वे चाकी को मानते थे, ये बिल्कुल सत्य है, आंसर सत्य मिला है, तो सकारात्मक भाव भंगिमा द्वारा सिर हिला के कि हाँ सही है, ये हो गया आपका अशाब्दिक पुनर्बलन धनात्मक वाला।
इसके बाद छठवां यहाँ पे प्रश्न देखिए, हिंदू धर्म के उपासक थे, तो ये होगा असत्य। छात्र क्रिया में छात्र आंसर देंगे असत्य, तो ये सही है, तो हाँ आप बोलेंगे और सकारात्मक हाथ से आप इशारा करेंगे, यानी कि ये धनात्मक और आपका अशाब्दिक पुनर्बलन है। सातवां क्वेश्चन है, कबीर एक समाज सुधारक थे, ये भी सत्य है। यहाँ पे आप सकारात्मक भाव भंगिमा द्वारा यानी कि इशारों के द्वारा बताएंगे हाँ सही है, ये हो जाएगा अशाब्दिक धनात्मक पुनर्बलन। और लास्ट में है आठवां क्वेश्चन, कबीर सादा जीवन में विश्वास रखते थे, तो ये भी सत्य है, बच्चे इसका आंसर देंगे सत्य। आप कहेंगे बहुत अच्छा, सकारात्मक पीठ थपथपा के, यानी कि ये हो जाएगा अतिरिक्त पुनर्बलन जो था, पीठ थपथपाना, ये अतिरिक्त पुनर्बलन में आता है। तो इन सभी चीज़ों से बच्चों को वहाँ पे मोटिवेशन मिलता है, प्रेरणा मिलती है और वो और अच्छे तरीके से भाग लेते हैं आपके द्वारा पूछे गए प्रश्नों में। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा। अगर रेगुलर बेसिस पे आपको, डेली बेसिस पे आपको लेशन प्लान की ज़रूरत है या फिर सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना की ज़रूरत है तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन, उस पर क्लिक करके जैसे सब्सक्राइब करेंगे एक Bell icon आएगा, घंटी का निशान आएगा, उसका दबा के ऑल notification ऑन कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।